जब हम मशीन नर्निंग के स्टेप्स की बात करते हैं या मशीन नर्निंग की एप्लिकेशन को डिवल्प करने की बात करते हैं तो अभी हम नहीं जिकर किया था कि हम इन मोडूल्स में यह देखेंगे कि हम एक एक end-to-end problem को solve करना चाहते हैं या end-to-end application of machine learning develop करना चाहते हैं अभी end-to-end का मतलब क्या होता है एक end-to-end का जैसे मैंने अभी जिकर किया था end-to-end का मतलब यह है कि हम यह देखेंगे कि हमारे पास कोई भी ABC डेटा या कोई भी ABC कंपनी है जिसका कोई problem है जिसको हमने machine learning के algorithm के through solve करना है अब हम उस company से data उठाएंगे उस data के उपर अपने machine learning के algorithm उठाएंगे फिर उस company के अंदर उस data को जाके या उस algorithms की बेस पर जो result आया है उसे deploy करेंगे और फिर उसमें improvement में भी help करेंगे जिसके लिए हमने अभी आठ जो steps थे वो देखे थे उनमें पहला step था frame the problem अब frame the problem का मतलब क्या है frame the problem जो है यह कहने में तो बड़ी असान सी term है कि आपने data उठाया और उस data को फैट कर दिया machine learning के अंदर लेकिन ऐसा नहीं है frame the problem का मतलब यह है कि आपने अब यह देखना है कि आपने जो बंदा या जो डिवेलपर प्रोग्रामर एक्डायमिशन जो भी है जो machine learning का algorithm बना रहा है या उससे develop कर रहा है उसका background के है उसके कितनी capabilities है वो किन algorithms को बहतर समझता है एक चीज जो problem आप solve करने जा रहे हो वो किस चीज़ का problem है सबसे बड़ा मसला जब हम किसी चीज़ को computer science में solve करते हैं उसे automation की तरफ लेके जाते हैं तो यह problem होता है कि gap होता है between developer and client यानि कि जो बना रहा है और जो बनवा रहा है उन दोनों के दर्में काफी gap होता है क्योंकि developer जो हर चीज automation के लिहाँ से सोच रहा होता है वो सोच रहा होता है algorithms के लिहाँ से अपनी development की capabilities के लिहाँ से जो उसको freely available चीज़े हैं या जो उसकी चीज़ों groom कर चुकी है जो उसके हाथ में जो उससे understand करता है programming language से कौन से आती है उससे database वाली साइट कौन से आती है उसको किन libraries का पता है machine learning के case में तो वो उन चीज़ों के लिहाँ सोच रहा होता है client जो है वो सोच रहा होता है कि मुझे कैसे best result आएगा और वो best result भी सिर्फ एक ही उसका मकसद होता है कि उसका business grow करे तो इस वजाएसे काफी gap होता है इस gap को खतम करने के लिए हमारे पास पहल होगा है जो हम software में चेक करते हैं कि जो आप problem solve करने चाहरे हो वो किस business relevant है अब उस business relevant का फाइदा हमारे पास क्यों होगा second point में होगा कि how does a company benefit expect to use and benefit from this model इस से मुराद यह के let's say अगर एक company है जो यह चाहते है कि वो अपनी sales की forecasting करे तो उसके लिए regression के problems यह regression ज्यादा important होगा लेकिन अगर एक ऐसी company है जो object recognition पर काम करी है कि जैसे surveillance camera's को understand करने के लिए उनकी stream को तो उसके लिए classification का problem एहम है एक company जो cancels पर काम करती है उसके लिए anomaly detection का problem एहम है एक company है जो सिर्फ male और female के उपर काम करी है कि वो चेक करते है कि जिए gender equality पे यह genders की understanding पे काम करी है उनके अच्छा आप problem को understand करके जो अब आप जिस तरह से define करोगे तो फिर आप कहोगे जी कौन से algorithms हमारे पास use होंगे फिर algorithms के बाद हम यह देखेंगे कि performance मेयर्स हमारे पास कौन कौन से कौन से performance मेयर जो हम यूज कर रहे हैं इसी तरह परफार्म मेयर के बाद फिर अब आप चेक करते हैं कि जी हमारे पास जो क्लासिफिकेशन के लिदम नहीं वह सुपर्वाइज नहीं एंसुपर्वाइज नहीं यह हम पहले भी चेक कर चुके हैं अगें इस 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 एक लासि इसकी कैसे होगी जैसे एकुरेसी है प्रिसीयन है री कॉल है कौन सी चीज़ यूज करेंगे वाट शुद भी दा मिनिमन परफार्मस नेरी तूरीज बिजन अब यह बड़ा इंपोर्टन है क्वेस्टन वाइज जब आप किसी रिसरच प्रॉब्लम पर काम कर रहे होते हैं आपने जैसे मैं एक चोटे से पर पहले भी दे चुक हूँ आज दोबारा बात कर लेते हैं उस पर के लटसे आप एक एप्लिकेशन बना रहे हैं जिसने यह देखना है कि मिज़ के अंदर अगर इस कैंसर मौजूद है तो आपका यल्गरिदम जो है उस एक्जेक्ली बता स के लेट से मैं यह कहता हूँ आपके बस 100 इमिजिस थे उन दो के अंदर ना कैंसर था आप एक लासिफएर बनाते हैं जो 98 इमिजिस में बताता है कि कैंसर मौजूद नहीं है तो इसकी एक और इसी होगी 98 पर से लेकिन अगले दो में वह कहता है कैंसर नहीं है तो क्या यह क कबूल होगा काबले कबूल होगा सोची इस बाळत पर इस पर आप कमेंट्स पर भी हमएं आंसर दे सकते हैं लेकिन इसी तरह और हमारे पास Divine लेट से हमारे पास हमने एक कांटिंग करनी लेट से ढम हैं अप पर यह क drinking घ्रम है कि आपके पास एकौह पलांट पे कितने और लगे हुए वो 98 और इसको सही परचान लेता है अगले दो और जिस जो है लड़ से नहीं है वो कहता है जिए यह भी ना तो अब 100 में से उसकी फिर एकुरिसी या उसकी जो प्रेडिक्शन है वह 100 परसेंट है कि यह सो और इस लगे हुए आलदुवा 98 अब क्या यह कुरिसी य या रिकॉल वाटेवर जो भी आप इसे कहीं एविलिशन ठीक है या घलत है या यह क्लासिफाय ठीक है दूसा क्रश्चन क्या अब यह जो दोनों हैं हमारे वाले पहला कैंसर वाला दूसा औरेंज वाला इन दोनों के एफेक्स एक ही होंगे तो अगर आप इन दोनों चीज सॉल्व मैनुली अब यह बड़ा इंपॉर्टन अगी है कि भी जो हमारे पास प्रॉब्लम है अगर हम उसको मैनुली सॉल्व करें तो क्या उतनी वह एफट ले रहा है जितना आटोमेटिक ले रहा है आटोमेशन का मकसद यह होता है कि जो प्रॉब्लम हमने मैनुल लनिचाहिए इसका अंसर नो है मशीन लनिंग आर्टिफिशल डेनियस या करणली डीप लनिग यह उन्हें अप्लिकेशन में ज्यादा बेस्ट होटिड है कि जहां पे हुमन एफर्ट बहुत ज़दा रिकॉयर हो इससे मुराद किया जैसे एक पंजाब सेफ सीटी के हमने क अवर्टे गलत कर रही है तो मैनुल सिस्टम्स आइसस तो अपसुलीट हो रहे हैं अपसुलीट का मतले होते जा रहे हैं रीजन के है क्योंकि हुमन जो थक जाता है टायर हो जाता है कंप्यूटर नहीं थकना कंप्यूटर कैमरा लगे हुए उन्होंने 24 घंटे चेक करते ज जाएगा इस वजह से आपने यह भी देखना है कि कौन से प्रॉब्लम हैं जो मैनुली सॉल्व हो सकते हैं कौन से मशीन निक बेस्ट हैं या आटोमेशन की रिकॉर्मेंट है पिर आपने यह देखना है कि इस डेटा को या इस प्रॉब्लम को जिसको आप सॉल्व कर रहे हो उसमें कौन कौन से जैसे लट से मैं यह कहता हूं क्या मैंने जैसे सेफ सीटी एग्जमपल दी मैंने वहां पर कैमरा लगा है तो क्या मैंने एजम्शन कुछ रखनी हैं मुर और देगा जैसे आपने कई दफा देखा भी होगा स्कूल टाइम में यूनिवर्स्टी टाइम में काफी जादा ट्राफिक होती है जो सीधी जाने के बजाए लिवर्स हारी होती है टाकर टाइम बसके बच्चों को जल्दी ड्रॉप कर सकें तो क्या इन एजम्शन को आपन जैसे मतलब है गॉर्मेंट के लिए बना रहे हैं तो आपने एजम्शन को वेरिफा करवाना है कि जो मेरा मशीन रानिंग अल्गिदम है इसमें ये एजम्शन होंगी तो क्या ये एजम्शन ठीक है या गलत है तो मेक शोर कि इन एजम्शन को भी आप प्रॉपर चेक करें तो अब फ्रेंड़ प्रॉब्लम से मुराद हमारे पास कहा है कि इस सारा बैग गरॉर्ण नॉलिज है लेकिन मुस्ट इम्पॉर्टन है वाई क्योंकि जो भी आपके बैग गरॉर्ण नॉलिज होगा उसकी बेस के ओपर आप अपना सिस्टम डिवैलप करोगे अपने सिस् तो कंक्लूड अब इससे मुराद हमारे पास के है कि ये किसम का हमारे पास सॉफ़एर रिकॉर्मेंट स्पेसिकेशन डाकुमेंट है जो हम अपने सॉफ़एर एंजिनिंग के अप्लिकेशन में पहले यूज करते रहें कि कौन कलाइंट है उसका बिजनिस क्या है उसको फा कि ये कौन करते है उसके बिजनिस के अपना के अब हमारे वेज्यत में आक बें से जिता इसरह जाएंगाग है difference there